Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, अपने प्रीवियस वीडियो में जब मैं फोर्टीन अक्टूबर को एनालिसिस किया था स्टॉक पे और अपलोड किया था फोर्टीन अक्टूबर को कि फिफ्टीन अक्टूबर पे हम लोगों को स्टॉक को वॉच लिस्ट भी लगाना है और स्टॉक के अंदर हमको एनालिसिस भी लेके चलनी है। एंड यहाँ पे मैं क्लियरली ये भी बताया, स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस जोन पे आएगा तो बाइंग बनेगा, वरना ये ब्रेक करके नीचे कहीं पर भी रेड कैंडल फॉर्म करेगा तो नीचे आएगा, रिटेस्ट करेगा, उसके बाद स्टॉक के अंदर रिवर्सल आएगा। इस रिवर्सल में या तो स्टॉक 200 ईएमए पे बाइंग देगा या तो स्टॉक उसके नीचे प्रीवियस ब्रेकडाउन को ब्रेकआउट बना के जो रैली दिया यहाँ पे एंट्री देगा। यहाँ पे मैं क्लियरली ये भी मेंशन करके गया आपको 98 से 93 के इन बिटवीन आपको स्टॉक में करना है एंट्री। एंड अगर आप यहाँ पे क्लियरली देख लेंगे स्टॉक के अंदर हो गई हमारी एंट्री अकॉर्डिंग टू 98। एंड मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ स्टॉक के अंदर कि 93 के अकॉर्डिंग जो भी एंट्री लेना चाहते हैं आप एंट्री कर सकते हैं। 98 पे जो एंट्री ले चुके हैं दोस्तों, आप डरो मत, कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। क्यों कुछ भी नहीं होगा? क्योंकि स्टॉक के अंदर जब मैं देख रहा हूँ बाइंग लेवल, बाइंग जो जा रहा है वो कम्प्लीटली ऊपर के तरफ जा रहा है। कहाँ पे जा रहा है? ऊपर के तरफ जा रहा है। इस वजह से स्टॉक के अंदर मैं देख रहा हूँ बाइंग। एंड दूसरा 200 ईएमए रिजेक्ट हुआ, कोई प्रॉब्लम नहीं, डरना नहीं है, क्योंकि यहाँ पे स्टॉक में जो बॉटम फिशिंग हो रहा है, अभी तो सोल्ड है। बॉटम फिशिंग वो चीज़ होता है जिधर सोल्ड में आके ये बाइंग में कन्वर्ट होता है। मैं आपको बता दूँ, ये बॉटम फिशिंग है, ये बॉटम फिशिंग है, ये बॉटम फिशिंग है, ये बॉटम फिशिंग है एंड ये बॉटम फिशिंग, ये बॉटम फिशिंग, बॉटम फिशिंग में आता है तो दोस्तों डिप्रिसिएशन वैल्यूज़ को छोड़ते हुए स्टॉक के अंदर टारगेट लगेगा। इसीलिए मैं पिछली बार क्या किया, मैं पिछली बार टारगेट्स नहीं बताया। क्यों नहीं बताया मैं पिछली बार टारगेट्स? क्योंकि स्टॉक के अंदर जब हमारी एंट्री नहीं हुई थी, जब स्टॉक कहाँ पे था, जब मैं एनालिसिस किया था 114 पे था, मैं क्या बताया नीचे लेवल पे मिलेगा। अभी मैं स्टॉक में जो टारगेट्स देख रहा हूँ दोस्तों, ये 106 है, दूसरा 109 है एंड फाइनल टारगेट मेरा 118 है, 117 है मेरा। 117 इसीलिए है क्योंकि डिप्रिसिएशन के बाद जो लेवल लगेगा वो 120 तक खींच के जाएगा, ऊपर का लेवल डिप्रिसिएशन रहेगा, इस वजह से दोस्तों। यही था मेरा लेटेस्ट अपडेट NBCC पे ऑन फ्रेश बाइंग। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। Thank you for watching my video.